जनपद हापुड़ के थाना बहादुरगढ़ पुलिस ने 18 महीने में धन दोगुना करने का लालच देकर 300 करोड़ रुपए की ठगी करने वाले निफ्टैक ग्लोबल कंपनी के एक डायरेक्टर अशोक कुमार चौहान की शनिवार को 22 लाख रुपए की संपत्ति को कुर्क कर लिया। चिन्हित संपत्ति पर सरकारी संपत्ति का बोर्ड लगाकर संपत्ति की खरीद बेच पर रोक लगा दी गई है। अब तक कंपनी के डायरेक्टरों की 24 करोड़ 90 लाख रुपए की संपत्ति को जब्त किया जा चुका है। ये योगी बाबा की कार्यप्रणाली का ही असर है कि ठगों, माफियाओं और गुंडों को सांस भी नहीं लेने दिया जा रहा है। ढेराकुटी स्थित अशोक चौहान का मुख्य कार्यालय, जहां से क्षेत्र भर की जनता को डील किया जाता था, शेष रह गया था, जिस पर अवैध रूप से कब्जा चलता आ रहा था, जिसकी पुख्ता जानकारी अर्जित करने के बाद हापुड़ जिलाधिकारी मेधा रूपम और पुलिस अधीक्षक दीपक भूकर के निर्देश अनुसार गढ़मुक्तेश्वर तहसीलदार विवेक भदौरिया और बहादुरगढ़ थाना प्रभारी निरीक्षक आशीष कुमार ने डहरा कुटी स्थित कार्यालय, दो दुकान और नेकनामपुर नानई रोड पर स्थित जमीन खेती की लाखों की कीमत की संपत्ति को कुर्क कर लिया।
आम जनमानस से लगभग 300 करोड़ की ठगी करने वाले निफ्टैक ग्लोबल कंपनी से संबंधित अभियुक्तगणों के विरुद्ध हापुड़ पुलिस द्वारा कार्रवाई लगातार जारी है। इसी क्रम में थाना बहादुरगढ़ में अभियुक्त अशोक के खिलाफ आज चौदह एक की कार्रवाई की गई है और उसकी लगभग 20 लाख की संपत्ति को कुर्क किया गया है। अभी तक समस्त अभियुक्तगणों की लगभग 25 करोड़ की संपत्ति को कुर्क किया जा चुका है। यह कार्रवाई लगातार जारी रहेगी।
गढ़मुक्तेश्वर तहसीलदार विवेक भदौरिया, बहादुरगढ़ थाना प्रभारी आशीष कुमार, एसएसआई केपी सिंह और राजस्व विभाग की टीम ने कुर्की की। दोनों दुकानों पर सील लगाने के बाद बोर्ड गाड़कर कार्यवाही की इतिश्री की गई। उक्त संपत्ति को आज के बाद क्रय विक्रय नहीं किया जा सकता है। जहां लेखपाल राकेश गिरी, लेखपाल चंद्र प्रकाश सैनी, लेखपाल प्रवेश कुमार सहित टीम मौजूद रही। आरोप के मुताबिक थाना बहादुरगढ़ के गांव चांदनेर के अशोक कुमार चौहान और उसके साथियों की निफ्टैक ग्लोबल कंपनी गठित की थी। वो कंपनी के माध्यम से दिल्ली और एनसीआर के क्षेत्रों के लोगों को 18 महीने में धन दोगुना करने का लालच देकर 300 करोड़ रुपए की ठगी की है। बहादुरगढ़ पुलिस ने आरोपियों की गिरफ्तारी कर गैंगस्टर में निरुद्ध किया है और गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के तहत आरोपियों की संपत्ति चिन्हित कर कुर्क करने में जुटी है। अभी भी ये सिलसिला जारी है।